rahul gandhi की सजा पर सियासी घमासान, जहाँ BJP ने rahul gandhi को अहंकारी बताया है, ओबीसी समाज का अपमान करने का आरोप लगाया है, विपक्ष को मोदी फोबिया हो गया, ये BJP कह रही है। तो ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं। rahul gandhi की सजा पर इस समय सियासी घमासान खूब देखा जा रहा है। एक तरफ congress आरोप लगा रही है कि BJP की ये चाल है, तो वहीं दूसरी तरफ BJP लगातार हमलावर है congress पर, और BJP ये कह रही है कि विपक्ष को मोदी फोबिया हो चुका है।
ये पूरी कानूनी प्रक्रिया चार साल तक चली। क्या congress पार्टी का अहंकार और rahul gandhi का अहंकार देश के कानून से बड़ा है? क्या किसी समाज के सरनेम को, जो सरनेम लगा करके ओबीसी समाज अपने सामाजिक पहचान को रखते हो, उसको अपशब्द कहना, उसको अपमानित करना, क्या ये किसी राष्ट्रीय नेता का कार्य है? और कोर्ट द्वारा भी जब उनको बार-बार समझाने और अपनी गलती को माफी मांगने का अवसर दिया गया, तो भी अपने अहंकार में उसको स्वीकार नहीं किया गया।
आ चुका है तो विक्टिमहुड कार्ड और इमोशनल कार्ड खेलने के बदले congress पार्टी को रिपोर्ट कार्ड देना चाहिए, क्योंकि rahul gandhi तर्कहीन और हल्की बातों के क्रमिक अपराधी, मतलब कि एक हैबिचुअल ऑफेंडर है। ये वही rahul gandhi है जो एक व्यक्ति का विरोध करते करते पूरे देश के विरोध में उतर आते हैं। जिस प्रकार का वक्तव्य उन्होंने दिया उससे ओबीसी समाज की भावनाएं आहत हुई है और इसी के चलते कोर्ट ने उनको कन्विक्ट किया है, किसी व्यक्ति या सरकार ने उनको कन्विक्ट नहीं किया है। तो क्या आज कोर्ट भी विद्वेषपूर्ण भावना से काम कर रही है? क्या congress का ये आरोप है कि कोर्ट भी उनके खिलाफ है? क्या congress आज जो प्रदर्शन पर उतर रही है तो क्या कोर्ट के खिलाफ और संविधान के खिलाफ प्रदर्शन पर उतर रही है?
देखिए, विपक्ष के पास, विपक्ष को पूरा मोदी मोदी फोबिया हो गया है। हर चीज में उनको मोदी सरकार नजर आती है। गलतियां खुद करेंगे, पूरे सरनेम को लेकर चोर कहेंगे, और जब अदालतें उस पर फैसला करेंगी तो माफी नहीं मांगेंगे, और फैसला होगा तो अदालतों के फैसलों के लिए भी मोदी सरकार को दोषी ठहराएंगे। इसका मतलब है उनका ये फैशन हो गया है, उनको मोदी सरकार का फोबिया हो गया है। अपनी गलतियों के लिए भी टीकरा उन्होंने मोदी सरकार पर फोड़ना है।
ये पूरी।